Hello guys, welcome back again to IndianCoding. So इस लेक्चर में हम देखेंगे कि हम JSX का कैसे यूज़ करते हैं। पहले हम देख लेते हैं कि लास्ट लेक्चर में हमने क्या किया था। हमने React DOM dot render function का यूज़ किया था। ओके, और ये कहाँ पे होता है? ये होता है index dot J S file के अंदर में। तो देखो ये यहाँ पे होता है। फिर हमने क्या किया था, हमने यार्न स्टार्ट किया था और अपनी फाइल को स्टार्ट किया था। तो मैंने app dot J S file के अंदर में क्या डाला था, मैंने लिखा था हेलो डॉट हेलो React लिखा था। फिर हमने अपना सर्वर स्टार्ट किया था। तो ये देखो हमारे पास जो भी हमने ऐप में लिखा है वो हमें शो हो रहा है। ओके, अब आओ हम इस लेक्चर में बात कर लेते हैं कि JSX क्या होता है। तो JSX की फुल फॉर्म होती है JAVAScript XML। तो JSX की फुल फॉर्म होती है JAVAScript XML। तो हम क्या कर पाते हैं, इसकी हेल्प से हम HTML लिख पाते हैं React के अंदर में। तो ये देखो ये क्या है, प्योर HTML है। और ये किसके अंदर हम लिख रहे हैं, React के अंदर में, या आप बोल सकते हो कि JAVAScript की फाइल के अंदर में हम HTML को लिख पाते हैं just because with the help of, किसकी हेल्प से लिख पाते हैं हम, XML की हेल्प से। ओके, अब देखो तो मैं क्या लिखूँगा, जो भी हम लिखेंगे इसके अंदर वो HTML text के अंदर में हम लिख पाते हैं। तो देखो अगर मुझे लिखना है, मैंने एक पैराग्राफ टैग बनाया। मेन चीज़ क्या होती है कि जो भी लिखें हम वो बंद होने चाहिए, ठीक है। मतलब ओपनिंग ब्रैकेट है तो उसका क्लोजिंग ब्रैकेट भी होना चाहिए। तो मैंने लिख दिया IndianCoding is a best platform to learn coding, और मैंने इसको क्या किया, सेव कर दिया। तो देखो जो भी ओपनिंग टैग है उस मैंने उसको क्या कर दिया, क्लोज भी कर दिया और हमने सेव कर दिया। तो ये क्या होगा, ये प्लेन हमारा HTML tag है और इसके इसको हम लिख रहे हैं JAVAScript के अंदर। तो यहीं पे हमारा क्या वर्क करता है, XML work करता है, ठीक है। अब हम इसको देख लेते हैं कि ये शो हो रहा है नहीं। तो देखो ये हमारा टैग शो हो रहा है। अब हम देखते हैं कि एक्सप्रेशन कैसे लिख पाते हैं हम इसके अंदर में, ठीक है। एक्सप्रेशन मीन्स कि जब मान लो कि हमें कोई कैलकुलेशन करनी है या फिर कोई भी एक्सप्रेशन, कोई भी ब्लॉक ऑफ Code है जो कुछ परफॉर्म करता है। तो जैसे मेरे को लिखना है, मेरे को एच वन लिखना है, ठीक है। और मैं क्या कर रहा हूँ, मैंने लिखा माई सम इज़, मैंने दो नंबरों का सिम प्रिंट करवाना है। तो मैं क्या करूँगा, ओके, तो मैंने लिखा नाइन प्लस वन, तो ये देखो नाइन प्लस वन लिखा, बट मैंने किसके अंदर, ये ब्रैकेट्स के अंदर, मतलब जो भी JAVAScript का Code आता है वो ब्रैकेट के अंदर, कर्ली ब्रैकेट्स के अंदर में आता है। इसको हम सेव कर देंगे और ये क्या कर रहा है, हमारा वापस से बिल्ड कर रहा है। तो ये हो गया। अब हम देखेंगे तो हमें शो होना चाहिए हमारा आउटपुट। तो देखो माई सम इज टेन शो हो रहा है। So I hope guys you got all the point I have covered in this lecture. If you still have any query then please put your doubt in the Q and A section. Thank you.